आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारूं की कैसे आप अपने Vivo T3 Android में आप अपने मुवाइल फोन की आटो ब्रैटनेस की प्रॉडम का अबसॉर्ब कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकरी देने वालों तो चलिए आप वीडियो का हम स्टार्ट कर लेते हैं इसके अंदर आपको ये ऑप्षन मिलता है अडप्टीब ब्रैटनेस के सामने अगर आपको ये बटन जो है आपके फोन में चालू है ना तो इससे बंद करके रखना है और यहां पर सबसे ओपर इस सिस्टम आप जो लिखावा इससे टैप करना है इस पेज में आपको नीचे storage and catch पे tap करना है अब यहां पर आपको इक लिएर catch पे tap करना है तो आपका catch के सामने लाड़ डेटा जिरू हो जाता है अगला का हम ये करना है mobile phone का software आपको चेक करना है कि update है या नहीं है पहले phone का internet चालो रखना है इसके बाद phone का setting page ओपन करना है सबसे उपर आपको mobile phone को reset करना है दिखे दोस्तो mobile phone को reset आपको तब करना है जब मेरे बताय हुए पिछले process काम नहीं करते है तब आपको phone को reset करना है otherwise नहीं करना है phone को reset करने लिए phone का setting page open करिए इसमें सबसे उपर सर्च icon पर tap करना है यहां पे सबसे उपर सर्च बारवर reset आपको लिखना है आ आपकी problem solve हो जाएगी लेकिन phone को reset करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है पहली बात ही ध्यान रखने है आपके phone का जो data है उसका backup ले लीजिए अपने phone में और दूसरी बात ही ध्यान रखने है आपके phone की Gmail ID और उसका password आपको पहले से note करके रख लेना है तो इस दो काम पहले करने है उसके बात phone को reset करने है ठीक है तो मेरे बताएवे तरीके आपको use करने से आपकी problem solve हो जाएगी ठीक है ना